हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 8.2 से क्वेश्चन नंबर सेवन करेंगे। A milkman sold out two of his buffalo for twenty thousand each. On one he made a gain of five percent and on the other a loss of ten percent. Find the overall gain और लॉस। हमें क्या बोले, एक मिल्कमैन ने अपने दो बफेलो बेची, दो भैंस बेची, एक कितने में बेची, ट्वेंटी थाउजेंड ईच, मतलब प्रत्येक को उसने बीस बीस हज़ार में बेचा, दो को बेचा, एक को बीस हज़ार में, दूसरे को भी बीस हज़ार में, बीस बीस हज़ार में उसने दो बफेलो बेची। One he made a gain, एक पे तो उसे गेन हुआ भाई, प्रॉफिट हुआ कितने का, फाइव परसेंट का, लेकिन दूसरे में उसे लॉस हुआ टेन परसेंट का। मैं दो भैंस बेची, दोनों बीस बीस हज़ार की बेची, लेकिन एक में उसको क्या हुआ, गेन हुआ फाइव परसेंट का, दूसरे में उसे लॉस हुआ टेन परसेंट का। अब हमें देखना कि ओवरऑल दोनों में उसे गेन हुआ या लॉस हुआ। तो सबसे पहले हम देखेंगे बेफलो वन। अगर हम देखेंगे बेफलो वन, दो बेफलो उसने बेची, एक और बेफलो टू। अब देखो बेफलो वन की सेलिंग प्राइस कितनी है, कितने में बेची, बीस हज़ार, ये भी बीस हज़ार की बेची और ये भी दूसरी सेलिंग प्राइस है बेफलो टू की भी बीस हज़ार में बेची, दोनों उसने बीस बीस हज़ार की बेची। ओके, इसमें तो उसे क्या हुआ, गेन हुआ, प्रॉफिट हुआ, कितने का हुआ, इसमें तो गेन हुआ, प्रॉफिट हुआ कितने का हुआ, फाइव परसेंट का हुआ, लेकिन दूसरे वाले में उसे लॉस हुआ कितने का, टेन परसेंट का लॉस हुआ। अब हमें सबसे पहले देखेंगे कॉस्ट प्राइस, दोनों बेफलो की कॉस्ट प्राइस निकालेंगे भाई, कॉस्ट प्राइस क्या हुई उसकी, तभी हमें पता लगेगा कि उसको गेन हुआ या लॉस हुआ। ठीक है, तो कॉस्ट, कॉस्ट प्राइस निकालेंगे, हमारे पास फॉर्मूला है हंड्रेड, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट, अगर प्रॉफिट तो प्लस और multiply selling price. Okay, second buffalo का भी ऐसे होगा, क्या होगा, कॉस्ट प्राइस निकालनी है हमें, तो क्या होगा हंड्रेड, लेकिन यहाँ लॉस है तो माइनस, प्रॉफिट में प्लस होगा, लॉस में माइनस होगा, minus loss multiply selling price. Okay, अब कॉस्ट प्राइस हंड्रेड, हमें प्रॉफिट कितने का हुआ, फाइव परसेंट का, तो हंड्रेड और फाइव कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड फाइव हो जाएगा, इंटू सेलिंग प्राइस कितने की, ट्वेंटी थाउजेंड की उसने बेची। सेकंड में हम देखेंगे हंड्रेड, अब लॉस हुआ कितने परसेंट का लॉस हुआ, टेन परसेंट का लॉस हुआ, भाई हंड्रेड में से टेन माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, नाइन्टी इंटू सेलिंग प्राइस भाई इसकी भी ट्वेंटी थाउजेंड है। ओके, अब हमारा कॉस्ट प्राइस इक्वल टू, अब देखो फाइव से कटा, फाइव टू जा टेन और फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन और ये जीरो। ठीक है, टू टू जा, ये टू टू जा कितना हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, एक जीरो है, ठीक है, एक जीरो तो एक zero, one two three four, one two three four upon में कितना आ जाएगा, ट्वेंटी वन। ओके, ऐसे हमारे यहाँ आ जाएगी कॉस्ट प्राइस। देखो जीरो से जीरो कट गया। ओके, अब ये कट नहीं रहा, तो टू वन जा कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, एक जीरो ये है और फोर जीरो ये, one two three four upon में नाइन। अब हमको इसकी कॉस्ट प्राइस निकालना, डिवाइड करना पड़ेगा, तो डिवाइड करेंगे ट्वेंटी वन से हम इसको डिवाइड करेंगे फोर्टी थाउजेंड को, one ten hundred thousand ten lakh four lakh हो रहा है ये। अब देखो ट्वेंटी वन टाइम जाएगा, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी वन, ठीक है, twenty one time twenty one one जा ट्वेंटी वन हो जाएगा, टेन में से वन गया नाइन, यहाँ थ्री में से टू गया वन, अब ये जीरो होता है नाइन्टी। अब ट्वेंटी वन को हम कितने टाइम देंगे, नाइन टाइम देंगे, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, कितने टाइम जा रहा वन एट्टी नाइन। टेन में से नाइन गया वन, यहाँ बचा एट, एट में एट गया जीरो, ये जीरो। ओके, हमारे पास ये वाला जीरो तो यहाँ आ गया। अब फिर भी बहुत छोटा है तो ये वाला जीरो उतारेंगे। जब दो डिजिट एक साथ नीचे उतरती है आपको ध्यान रखना यहाँ क्या बढ़ता है, जीरो बढ़ता है। ओके, तो अब हमारा हंड्रेड हो गया। अब ट्वेंटी वन फोर जा करेंगे, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो फोर टाइम देंगे, कितना आ रहा एट्टी फोर हो जाएगा। टेन में से फोर गए कितना बचेगा, टेन में से फोर गया सिक्स, यहाँ नाइन में एट गया वन, हमारे पास ये जीरो है वन सिक्सटी। अब देखो ट्वेंटी वन को हम फाइव टाइम देंगे, फाइव सिक्स सेवन टाइम देंगे, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, वन फोर्टी सेवन। तो जब हमने कितने सेवन टाइम दिया तो कितना आ रहा वन फोर्टी सेवन। टेन में से सेवन गया कितना बचेगा हमारा, टेन में से सेवन गया थ्री बच रहा, यहाँ फाइव में से फोर गए वन, पॉइंट लगाएंगे यहाँ जीरो आ जाएगा। ट्वेंटी वन एट, ठीक है, ट्वेंटी एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, वन सिक्सटी हो रहा सेवन टाइम हमारा सेवन टाइम हम जब दे रहे हैं वन फोर्टी सेवन, तो इसमें हमें सिक्स टाइम देना पड़ेगा। कितने टाइम देना पड़ेगा, सिक्स टाइम। तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, वन, तो सिक्स टाइम देंगे तो वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स आ रहा। टेन में से सिक्स गया फोर, ओके। यहाँ अब हमारे यहाँ इसको ही हम छोड़ देंगे तो हमारा कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस हमारा आ गया nineteen thousand forty seven point six. अब हमें यहाँ निकालना भाई, तो यहाँ भी हमें क्या करना पड़ेगा भाई, नाइन से डिवाइड करना पड़ेगा किसको, टू लाख को, one ten hundred thousand ten thousand lakh. तो नाइन टू जा कितना हो जाएगा भाई, एटीन हो जाएगा। टेन में से एट गया टू, यहाँ वन में से वन गया जीरो, ये वाला जीरो।
नाइन टू जा कितना हो जाएगा, अगेन एटीन हो जाएगा, टू बचेगा, अब ये जीरो आएगा। अगेन नाइन टू जा कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा, यहाँ टू बच रहा, ये वाला जीरो आ जाएगा, ट्वेंटी हो रहा। फिर नाइन टू जा एटीन हो जाएगा, अगेन फिर टू बच रहा, ये वाला जीरो आ जाएगा। नाइन टू जा कितना हो जाएगा, फिर अगेन एटीन आ जाएगा, टू। अब यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे, एक जीरो बढ़ा देंगे और नाइन टू जा एटीन हो जाएगा अगेन। ओके, ऐसे हमारा चलता जाएगा। अब सेकंड की कॉस्ट प्राइस, अगर आप इसकी कॉस्ट प्राइस देंगे, सेकंड की कॉस्ट प्राइस, ये तो फर्स्ट पेपर कितनी, सेकंड की हमारी twenty two thousand two hundred twenty two rupees point two आ गया। अब ये हमारी कॉस्ट प्राइस, तो cost price, total cost price दोनों बेफलो के अगर देखेंगे टोटल सीपी तो कितना हो जाएगा, nineteen thousand forty seven point कितना हो जाएगा सिक्स और plus twenty two thousand two hundred twenty two point two, इसको जोड़ दो। अगर हम इसको ऐड करेंगे twenty two point two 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 point two nineteen zero four seven point कितना है सिक्स, सिक्स और टू कितना हो जाएगा एट हो जाएगा, यहाँ पे पॉइंट सेवन और टू नाइन, फोर टू सिक्स, ये टू का टू, नाइन और two eleven, carry one two one three one four. तो कॉस्ट टोटल कॉस्ट पे हमारे क्या forty one thousand two hundred sixty nine point eight आ रही। अब सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस में एक बेफलो कितनी थी, ट्वेंटी थाउजेंड थी, तो दूसरे की ट्वेंटी, तो कितनी हो गई टोटल फोर्टी थाउजेंड हो गई, one ten hundred thousand ten thousand. अब देखो ये कॉस्ट प्राइस है दोनों बेफलो की, ये दोनों बेफलो क्या है सेलिंग प्राइस है, तो क्या हमारी कॉस्ट प्राइस क्या आ रही, ज़्यादा आ रही, तो हमें क्या हुआ इसमें ओवरऑल लॉस हुआ। लॉस कब होता हमारा, जब C P is greater than S P, भाई सी पी हमारा बड़ा है कि नहीं है, तो लॉस कितने का हुआ ये देखेंगे, तो लॉस इक्वल टू सीपी कितना फोर वन, कॉस्ट प्राइस हमारा four forty one thousand two hundred sixty nine point eight है और माइनस फोर्टी थाउजेंड। ओके, अब देखो पॉइंट के बाद एट तो ऐसे ही रहेगा। अब देखो नाइन का नाइन होगा, सिक्स का सिक्स होगा, टू का टू होगा, वन का वन होगा, फोर में फोर गए जीरो, तो लॉस हमें कितने होगा one thousand two hundred six nine point eight rupees का हमें लॉस हो रहा। ओके।